हेलो, नमस्कार, सत श्री अकाल, आदाब। चलिए मैं आज आप लोगों के सामने लाया हूँ Home science का चौथा चैप्टर है ये, जिस चैप्टर का नाम है वैकल्पिक बाल देख रेख। देखिए यहाँ पे मैं ये जो चौथा चैप्टर है उन माता पिताओं से संबंधित है जो अपने बच्चों की देखभाल करने में असमर्थ हैं या फिर वो समय नहीं दे पाते हैं, तो इसके लिए ना वैकल्पिक रूप रूप से जो है देखभाल की जाती है। तो चलिए मैं वैकल्पिक बाल देखरेख की थोड़ी सी आपको जो है परिचय यानी कि इंट्रोडक्शन देना चाहता हूँ कि ये वैकल्पिक बाल देखरेख होता क्या है। कहता है क्या, बच्चों की अगर उचित वृद्धि करने के लिए या विकास के लिए तो जन्म से ही उसकी क्या करनी पड़ती है, देखभाल करनी बहुत ही आवश्यक है। बिना देखभाल के बच्चों को परवरिश सही ढंग से नहीं हो पाएगा, क्योंकि बच्चे को क्या चाहिए था, उसको स्नेह चाहिए, प्यार चाहिए और साथ ही साथ उसको सुरक्षा भी देनी होती है, क्योंकि बच्चे अनजान होते हैं हर चीज़ से, वो कब क्या कर लेंगे ये कहना मुश्किल होता है, तो उसको सुरक्षा भी देनी हमारी ज़रूरत भी होती है। परिवार में रहते हुए बच्चा जो है क्या करता है, बहुत सी बातों को सीखता है और धीरे धीरे वो समाज में फिर मिल जाता है, तो समाज में भी वो अपने आप को एडजस्ट कर लेता है। तो हम एक बात और बताना चाहते हैं कि बच्चे के जीवन पे जो है माता का प्रभाव सबसे अधिक पड़ता है, क्योंकि वो उसी की देखरेख में, उसी की देखभाल वो में रहते हैं। यही कारण है कि उसका सबसे निकट का संबंध अगर बताया जाता है तो वो माता के साथ होता है। उसके बाद अगर लिया जाए तब जाके हम लोग कहते हैं कि पिता का स्थान आता है, दूसरा स्थान पिता का आता है। और पिता की अनुपस्थिति में और व्यवहार आदि का प्रभाव बालक के व्यक्तित्व पे तो तथा विकास पे तो जरूर पड़ता है। तो इस प्रकार हम लोग कहते हैं या कर सकते हैं कि अधिक से अधिक निर्भर रहने के कारण जो है बच्चे का देखभाल सही ढंग से होना जरूरी होता है। कहता है पहले शिशु अपनी जन्म देने वाली माता के संपर्क में आता है, फिर पिता के संपर्क में आता है, फिर भाई बहन के संपर्क में आता है, रिश्तेदार के संपर्क में आता है। तो इस प्रकार से हम लोग कह सकते हैं कि सबसे पहले माता जो होती है वो शिशु की सर्वप्रथम देखभाल करने का दायित्व अपने ऊपर उठाती है, इसके बाद पिता। लेकिन आजकल इतनी भागदौड़ भरी जिंदगी में जो है कि काफ़ी ये चीज़ देखने के लिए मिल रहा है कि थोड़ा सा इसमें समस्या आती है। तो चलिए मैं बताना चाहता हूँ शिशु की देखभाल करने के लिए कौन कौन से क्रियाकलाप जरूरी होते हैं। जैसे मान के चलिए भोजन तैयार करना है, शिशु को समय पे भोजन खिलाना है, शिशु को दैनिक क्रियाओं के लिए उसको तैयार करना है, उसको कपड़े कौन सा पहनाना है, स्नान कराना है, शिशु की साफ सफाई करवाना है, मरहम लगाना है, मतलब आराम से उसको सुलाना है, शिशु को रोने के बाद उस क्यों रो रहा है, उस रोने का कारण जानने के बाद उसका निदान करना है। तो ये सारा चीज़ जो होता है, सारी क्रियाएं सम्मिलित होती है शिशु की देखभाल के में।
तो इसके लिए वैकल्पिक व्यवस्था भी की गई है। तो वैकल्पिक व्यवस्था के तौर पे हम लोग देखते हैं, और इसमें से माता पिता में से अगर क्यों पड़ती है वैकल्पिक, क्योंकि कभी कभी माता पिता में से किसी की मृत्यु हो जाती है तो इसके लिए वैकल्पिक की ज़रूरत पड़ती है, या फिर छोटा एकाकी परिवार है तो उसमें ज़रूरत पड़ती है, या फिर माता घर से बाहर जाकर काम करती है तो उसमें वैकल्पिक बाल देखरेख की ज़रूरत पड़ती है, या फिर वैवाहिक संबंध टूट जाता है और बच्चे की देखरेख करने में कठिनाई होती है तो उसमें हमको वैकल्पिक व्यवस्था तैयार करनी पड़ती है। रिश्तेदारों के संबंधों में अगर परिवर्तन होता है तो उसमें जो है कि हमको वैकल्पिक बाल देखरेख करनी, मतलब वैकल्पिक का मतलब क्या होता है इसको देखने का प्रयास। इसी में हम लोग ऑब्जेक्टिव मैं बनाया हूँ और उसके बाद मैं बारी बारी से उसको डील भी करते जाऊंगा। देखिए पहला जो है कहता है वैकल्पिक देखरेख का अर्थ क्या होता है, कि इसको मतलब होता है कि माता पिता की अनुपस्थिति में बच्चे की देखरेख, मतलब ये नहीं है माता पिता तो फिर उसकी देखभाल करने वाला जो भी हम आ, सुविधा देते हैं उसको वैकल्पिक कहता कहा जाता है। कहता है आई सी डी एस की स्थापना कब हुई थी, तो इसकी स्थापना उन्नीस सौ पचहत्तर ईस्वी में हुई थी। आई सी डी एस का क्या काम होता है उनको हम लोग देखते हैं। ये जो आंगनबाड़ी संबंधित जो कार्य होता है ये आई सी डी एस के माध्यम से आ, हम लोग देखते हैं कि ये एक योजना है जो कि बच्चों की देखरेख में काम आती है। बालबाड़ी पोषण कार्यक्रम कब लागू हुआ था, तो ये बालबाड़ी कार्यक्रम जो है उन्नीस सौ इकहत्तर में लागू हुआ था। ये संपूर्ण देश में लागू हुआ था और संपूर्ण देश में बाड़ी बालबाड़ी की संख्या कितनी है, तो लगभग छप्पन सौ इकतालीस है। तो ये इन सबों का प्रमुख काम होता है कि बच्चों की उचित देखभाल करना, बच्चों को किसी भी प्रकार की कोई समस्या नहीं आए इसलिए इन सबों की व्यवस्था की गई है। खास करके आई सी डी एस की बात की जाए तो आई सी डी एस जो होती है वो जीरो से लेकर छः वर्ष की आयु के वर्ग के बच्चों की देखभाल करती है, गर्भवती स्त्रियों की देखभाल करती है। तो इस प्रकार का, और ये देखिए ये समय समय पे इनका मुख्य उद्देश्य होता है कि कुपोषण से बचाया जाए बच्चों को, विद्यालय क्यों छोड़ रहा है उसमें कमी आ रही है उसको दूर करने का प्रयास करते हैं, टीकाकरण सही से लगे, स्वास्थ्य सेवाएं बेहतर हो, रोध क्षमतात्मक यानी कि रोग प्रतिकारक जो है वो बढ़े, ये सब प्रयोग जो है ये सब काम होता है किसका, आ, आ, हम समेकित बाल विकास योजना यानी कि आई सी डी एस का काम होता है। नेक्स्ट देखते हैं ग्रामीण क्षेत्रों में आई सी डी एस सेवाएं किसके द्वारा पहुंचाई जाती है, तो ये आंगनवाड़ी। अभी हम लोग जानते हैं कि बहुत सारे गांव में आंगनवाड़ियों की व्यवस्था की गई है और आंगनवाड़ी में मुख्यतः एक जो होते हैं और उसके साथ में एक सहायक भी काम करते हैं, यानी कि दोनों का काम होता है कि आंगनवाड़ी के माध्यम से बच्चों को देखरेख करना, बच्चे सही ढंग से खा पी रहे हैं या नहीं है, कुपोषित तो नहीं है, इस चीज़ से छुटकारे के लिए आंगनवाड़ी को रखा गया है। नेक्स्ट है, गांव या कस्बे में कितनी जनसंख्या पर आंगन आंगनवाड़ी केंद्र होता है? तो एक हज़ार की जनसंख्या पर एक आंगनवाड़ी केंद्र होता है गांव या कस्बों में। पहाड़ी क्षेत्रों की बात किया जाता है तो पहाड़ी जन क्षेत्रों में एक आंगनवाड़ी केंद्र सात सौ की जनसंख्या पे केंद्र स्थापित किया जाता है। आई सी डी एस का पूरा नाम देखिए, आई सी डी एस का पूरा नाम है इंटीग्रेटेड चाइल्ड डेवलपमेंट सर्विस, जिसको हिंदी में कहा जाता है समेकित बाल विकास योजना। इसी के अंतर्गत जो है आंगनवाड़ी क्या करती है, कार्य करती है। संपूर्ण देश में कितने आई सी डी एस परियोजनाएं हैं? तो वो सत्ताईस सौ इकसठ है। नेक्स्ट कहता है आई सी सी ई का पूरा नाम क्या है? तो लिखिए early childhood care and education. ये जो early childhood care and education है, अब देखिए इसका क्या काम होता है, ये भी जो है ना, इनका भी देखिए, और इसका हिंदी में मैं लिख देता हूँ तो पूर्व बाल्यावस्था देखरेख तथा शिक्षा आई सी सी का काम होता है। तो देखिए इनका भी है बच्चों की देखरेख से संबंधित ये सारा कार्य देखते हैं। और इसमें देखते हैं अर्ली चाइल्डहुड केयर लिखा हुआ है, अर्ली मतलब होता है पूर्व, पूरी बाल्यावस्था में देखरेख से संबंधित कार्यक्रम होता है। इसमें क्या क्या उसको मैं बताता हूँ। कहता है इसमें मातृत्व तथा बाल स्वास्थ्य सेवाएं सम्मिलित है। बालवाड़ी केंद्र तथा दिवस देखरेख केंद्रों को सरकार की सहायता से ये कार्यालय द्वारा चलाया जाता है। और इसमें नीति बनती है कि जितने भी इस प्रकार के हैं, जैसे शारीरिक हो या फिर मानसिक वृद्धि के लिए, ये हमारा जो है आई सी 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 क्या गठन किया गया है। कहता है इसका इस कार्यक्रम को कब से शुरू किया गया था? तो ये उन्नीस सौ सैंतालीस ईस्वी से इस कार्यक्रम को शुरू किया गया था, जिसमें मुख्य है, इसके कार्यक्रम में मुख्य है एकीकृत बाल विकास योजना लाना है, पूरी बाल्यावस्था शिक्षा केंद्रों को चलाने के लिए स्वैच्छिक संस्थाओं की योजना करना है। तो ये सब इसका प्रमुख कार्य है। नेक्स्ट क्वेश्चन है आई सी डी एस किस विभाग द्वारा चलाया जाता है? तो ये जो है मानव संसाधन विकास मंत्रालय तथा महिला एवं बाल विकास के द्वारा जो है ये चलाया जाता है। तो ये सब जो आज हम लोगों ने देखा कि वैकल्पिक बाल देखरेख से संबंधित थी महत्वपूर्ण क्वेश्चन, महत्वपूर्ण जानकारियाँ। आप लोग जो है वीडियो को अधिक से अधिक शेयर करें, कमेंट करें, लाइक करें और इस चैनल पे बने रहें। तो मैं आपको बताना चाहता हूं कि मैं एग्ज़ाम यानी कि दो हज़ार बाईस का जो बोर्ड का ट्वेल्थ बोर्ड का एग्ज़ाम है वहां तक मैं सारे का सारा Home science.